नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आपके काफ़ी सारे डाउट थे AIIMS BSc nursing and paramedical counselling से रिलेटेड। काफ़ी सारे इस कैंडिडेट के इस तरीके के मैसेज आ रहे थे कि सर काउंसलिंग कंप्लीट हो चुकी है, हमने पार्टिसिपेट नहीं किया तो अब हमारा क्या होगा। और काफ़ी सारे ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो कमेंट बॉक्स में इस तरीके से दूसरे जो अदर कैंडिडेट उनको ये बता रहे हैं कि काउंसलिंग कंप्लीट हो रखी है। तो दोस्तों, अभी तक मैं आपको बताना चाहूँगा कि AIIMS BSc Nursing और पैरामेडिकल दोनों के लिए अभी तक आपकी काउंसलिंग की प्रोसेस स्टार्ट नहीं हुई है। अभी केवल आपका रिजल्ट जारी किया गया है। काउंसलिंग की प्रोसेस AIIMS BSc Nursing और पैरामेडिकल की एक साथ ही स्टार्ट की जा सकती है। एम्स एम्स के द्वारा अब की बार जो एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाया गया है और जो भी डेट दी गई है, तो दोस्तों एम्स की जो भी प्रोसेस अभी ऑनगोइंग है तो उनकी प्रिडिक्शन कर पाना मुश्किल है, क्योंकि इन्होंने जो जो डेट दी थी, अगर फ़िलहाल आप इनका शेड्यूल देखें तो उन डेट्स पे इन्होंने अपने कोई भी प्रोसेस को कंप्लीट नहीं किया है। तो इनकी अगर काउंसलिंग प्रोसेस की बात की जाए तो काउंसलिंग प्रोसेस है इनकी नेक्स्ट वीक में स्टार्ट हो सकती है और मे बी पॉसिबिलिटी ये है कि आपकी एक से दो दिन में भी स्टार्ट हो सकती है। तो आप निश्चित रहिए, जैसे ही कोई अपडेट आएगी आपको हमारे चैनल पे वीडियो के माध्यम से जानकारी मिल जाएगी। और जैसे काफ़ी सारे कैंडिडेट इस तरीके से थे जो कमेंट करके पूछ रहे थे, लेकिन उनके जस्ट कमेंट में अदर कैंडिडेट ये रिप्लाई कर रहे हैं कि ओपन राउंड काउंसलिंग भी कंप्लीट हो रखी है। तो अभी तक first round counselling, second round counselling भी कंप्लीट नहीं हुई है। इन दोनों कंप्लीट होने के बाद में आपकी ओपन राउंड काउंसलिंग है वो स्टार्ट होगी। तो जैसे जैसे अपडेट आती रहेगी वैसे वैसे आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और आप एम्स की ऑफिशियल वेबसाइट भी विजिट कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, जो आपकी लास्ट अपडेट दी गई थी नोटिफिकेशन, वो आपका AIIMS BSc paramedical courses की जो एलिजिबिलिटी जो एलिजिबल कैंडिडेट थे उनकी लिस्ट जारी की गई है। और उससे पहले आपकी जो ऑनर्स नर्सिंग है उनकी जो फर्स्ट राउंड की जो काउंसलिंग में एलिजिबल कैंडिडेट है उनकी लिस्ट दी गई है। तो जैसे ही काउंसलिंग प्रोसेस स्टार्ट होगी आपको वीडियो के माध्यम से जानकारी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और आप निश्चित रहिए दोस्तों, आप अपने जो कॉलेज लिस्ट है वो प्रिपेयर करके रखिए, अपने डॉक्यूमेंट तैयार रखिए और जैसे ही इनकी द्वारा कोई भी अपडेट आएगी तो आप पैनिक ना हो। अपडेट आती है वैसे वैसे मैं आपको जानकारी प्रोवाइड करवा देता हूँ। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।